नमस्कार दोस्तों, मैं पायल आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल पर। चलिए तो कहानी एक और आपके सामने हाजिर है। कहानी का नाम है मेहमान पड़े भारी। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। भाई, रविवार की सुबह सभी आराम करने के मूड में थे, तभी फ़ोन की घंटी बजी। सासू माँ ने फ़ोन उठाया तो चाचा जी और उनके कुछ चार पांच रिश्तेदार गाड़ी से घूमने निकले हैं, कुछ देर के लिए घर आने वाले हैं, चाय नाश्ता करके फिर निकल जाएंगे। बहू सुनीता ने सुन लिया। पहले तो थोड़ा चिढ़ गई क्योंकि अचानक कोई आने वाला हो तो थोड़ा सा गुस्सा तो जाहिर है, और फिर बात रविवार की हो तो और भी ज़्यादा। सासू माँ जानती थी कि पूरे सप्ताह मशीन की तरह काम करते हैं सभी, एक रविवार मिलता है, लेकिन मना भी कैसे करें। शाम के चार बजे आने वाले थे मेहमान, इसलिए सुनीता ने चाय नाश्ते का प्रबंध कर लिया। कुछ घर पर बनाया, कुछ पति देव बाहर से लेकर आ गए। घड़ी में समय हो गया था पूरे पाँच, लेकिन मेहमानों का कोई अता पता ही नहीं था। नाश्ता भी ठंडा हो गया था। बच्चे भी बोर हो रहे थे क्योंकि रविवार की शाम अक्सर वो मॉल या मूवी या पार्क जाते, लेकिन आज घर पर ही रहना पड़ा। फ़ोन करने पर पता चला कि वो सारे मेहमान किसी और रिश्तेदार के घर पहुंच गए और वहीं नाश्ता कर लेंगे। रात को सुनीता के घर आएंगे, खाना नहीं खाएंगे क्योंकि उन्हें तो बहुत देर हो रही है, तुरंत निकल जाएंगे। सुनीता ने माथा पीटा और गुस्से से बोली, अरे हम इतनी देर से यहाँ तैयारी करके रखे हैं, सारा नाश्ता ला के रख दिया और उन्होंने बताया तक नहीं कि वो उनके घर जा रहे हैं। बता तो देते तो हम ये सारा इंतज़ाम भी नहीं करते। सास ने कहा, ऐसा करो हम लोग सब नाश्ता कर लेते हैं और तुम चारों थोड़ी देर के लिए घूम आओ, अब तो वो रात को ही आएंगे और कह रहे थे कि समय नहीं है, बस मुलाकात करके चले जाएंगे। बहू बोली, अच्छा नहीं लगेगा मम्मी जी, बोलेंगे हम आए थे और बहू बाहर घूमने चली गई। सबका मूड खराब हो गया घर पर। रात साढ़े आठ बज चुके थे। सुनीता ने देखा कि मेहमानों का आगमन हो गया। मुस्कुराकर उन्होंने सभी का स्वागत किया। सभी बातों में मग्न हो गए। सुनीता ने इशारे में सास को पूछा, क्या करें, खाना बनाएं या क्या करें, पूछिए ज़रा मेहमान को। मेहमान पाँच छः नहीं थे बल्कि आठ नौ थे। रात के बज गए थे साढ़े नौ। ना तो वे बातें बंद कर रहे थे, ना ही जाने का नाम ले रहे थे, ना ही खाने के बारे में कुछ बता रहे थे। बेचारे घर वाले कंफ्यूज कि क्या करें। पतिदेव ने अपना दिमाग लगाया और बोले, आ, अब तो खाने का समय हो गया, बहुत देर हो गई। पतिदेव को लगा कि शायद मेहमान चले जाएंगे। मेहमान में से किसी ने कहा, अरे हाँ सही बात है, हल्का फुल्का खा लेते हैं फिर निकलते हैं। बेटा सुनीता कुछ ज़्यादा मत बनाना। तो सासू माँ भाग कर रसोई में पहुँचे, सोचा क्या बनाएं, सब्जी पूरी ही सही रहेगा। सास ने कहा जल्दी जल्दी खाना बनाया।
मेहमान खाकर चले गए, पूरा घर अस्त व्यस्त हो गया, रसोई में बर्तनों का ढेर लग गया, सुनीता थककर चूर हो चुकी थी। सवाल ये नहीं था कि खाना बनाना था, सवाल ये था कि सुनीता ने चाय नाश्ते की तैयारी की, वो तैयारी तो व्यर्थ हो गई, शाम भी पूरी बर्बाद हो गई सबकी। यदि मेहमान अपना प्रोग्राम पहले से ही बता देते तो सुनीता और उसकी सास पूरी तरह से अच्छे से इंतज़ाम करते, उनकी शाम भी बर्बाद नहीं होती और इस तरह मेहमानों का आना उन्हें खलता भी नहीं। कैसी लगी आपको ये कहानी? ऐसे मेहमान तो सच में भारी पड़ जाते हैं, क्या कहते हैं भाई? देखिए, यदि आप किसी के घर मेहमान बनकर जा रहे हैं तो सही समय उन्हें बता दीजिए और ये भी बता दीजिए कि आप उनके घर क्या करने वाले हैं, लंच, डिनर, ब्रेकफास्ट या कुछ भी नहीं। <laughs> ये कहानी है मज़ेदार। इस कहानी को फेसबुक पर काफ़ी लोगों ने पसंद किया, 20 लाख से ज़्यादा इसके व्यूज़ थे। चलिए तो आप भी मुझे बताइएगा आपको ये कहानी कैसी लगी। चलिए तो फिर मिलती हूँ, तब तक खुश रहिए, एंजॉय कीजिए, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते रहिएगा। बाय।